दोस्तों, आपने स्टार्टिंग से लेकर अभी तक कई बार ऐसा सुना होगा कि कई सारे अमीर ज़्यादा ऐसे होते हैं जो महँगी महँगी पेंटिंग्स को खरीदना पसंद करते हैं। एक एक करोड़ की, दो दो करोड़ की, पाँच पाँच करोड़ की। तो कभी आपके मन में क्वेश्चन आए कि सर, अगर हमारे पास इतना पैसा होता तो हम उसको पेंटिंग को खरीदने में वेस्ट नहीं करते, बल्कि हम इसे कहीं प्रॉपर्टी में पैसा लगाते हैं, कहीं गोल्ड इन्वेस्टमेंट्स करते हैं, सिल्वर में इन्वेस्ट करते हैं, मतलब अलग अलग जगहों पर इन्वेस्ट करते हैं जहाँ हमें पैसों से पैसा बनाने का मौका मिलता। तो सर, ये लोग इतनी महँगी पेंटिंग्स को क्यों खरीदते हैं? तो मैं आज आपको उसका रीजन बताता हूँ। देखिए क्या होता है, मैं एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाता हूँ। होता यह है कि लेट सपोज कि मैंने एक करोड़ की पेंटिंग खरीदी, ठीक है, एक करोड़ की मैंने पेंटिंग खरीदी। जब मैं उस पेंटिंग को खरीदूंगा तो मैं क्या करूंगा, उसको किसी चैरिटी में या फिर कहीं एग्जीबिशन में या फिर कहीं म्यूजियम में उसको डिस्प्ले पे लगा दूंगा। अब मैं जब डिस्प्ले पे लगाऊंगा तो क्या होगा कि वहां से कई सारे कस्टमर्स होंगे जो निकल रहे होंगे, वो उस पेंटिंग को देखेंगे। कई कस्टमर ऐसे होंगे जो उसकी अच्छी कीमत देने के लिए तैयार हो जाएंगे। लेट सपोज मुझे एक कस्टमर मिल जाता है कुछ टाइम के बाद जो उसी पेंटिंग को दस करोड़ में खरीदने के लिए तैयार है। अब एक बात तो मैंने पेंटिंग की इतनी खरीदी एक करोड़ की, लेकिन जब मैंने उसको डिस्प्ले में और एग्जीबिशन में लगाया तो सामने से ग्राहक मुझे मिला दस करोड़ का, क्योंकि हो सकता है कि over the period of time उसकी वैल्यू बढ़ जाए। अब क्या होगा कि मैं उस पेंटिंग को चैरिटी में डोनेट कर दूंगा, मैं बेचूंगा नहीं, ध्यान देना, मैं उसको पेंटिंग को चैरिटी में डोनेट कर दूंगा। अब चैरिटी वाला उसकी कीमत निकालेगा कि आखिर इन्होंने मुझे चैरिटी कितने रुपए की है। तो मैं बोलूंगा कि देखो मैंने तो खरीदी एक करोड़ में थी, लेकिन आज जब मैं आपको इस चीज को डोनेट कर रहा हूं तो इसकी जो कीमत है वो है दस करोड़। अब जब मैं चैरिटी में दस करोड़ का डोनेशन दूंगा तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट से ये आएगा कि आपने डोनेशन की है टेन करोड़ की, और क्योंकि आपने टेन करोड़ की डोनेशन दी और इस टाइप की जो डोनेशन होती है, अगर कल को ये डोनेशन नहीं दी होती तो आपके ऊपर टैक्स लगता थर्टी परसेंट का। तो एक बात बताओ, दस करोड़ की चीज अगर मैं बेचता तो मेरा टैक्स कितना बनता, तीन करोड़ का। अब ये बताओ कि यहां पर जो तीन करोड़ है इसका मुझे टैक्स क्रेडिट मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा? टैक्स क्रेडिट मिल जाएगा। अब हुई ना फायदे का सौदा, एक करोड़ की इन्वेस्टमेंट है पेंटिंग में और तीन करोड़ का मुझे टैक्स क्रेडिट मिला है, यानी दो करोड़ का सीधा सीधा मुझे फायदा मिला है। और यही रीजन है कि जितने भी अमीर लोग होते हैं वो क्या करते हैं, पेंटिंग्स में इन्वेस्ट करते हैं। और मैं बता दूं इस टाइप का टैक्स क्रेडिट हर कंट्री में नहीं मिलता, सिलेक्टेड कंट्रीज में मिलता है और वहां पर ये जो प्रैक्टिस है वो सबसे ज्यादा यूज की जाती है। तो I hope guys कि आपको ये पता चल गया होगा कि किस तरह से हम पेंटिंग से अपने टैक्स की सेविंग कर सकते हैं।